अगर आप बैन्मिंटन अभी खेल रहे हो और आपको इसे प्रोफेशनी लेना है तो आपको क्या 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 करना होगा और किन किन बातों का ध्यान रखना होगा इस वीडियो में पूरे डिटेल से बताऊंगा तो यह कोई एक एंटर्टेइन्मेंट वीडियो नहीं है तो पहला पॉइंट है वह है फिजिकल फिटनेस तो इस फिजिकल फिटनेस बहुत इंपोर्टन या पोई बीश्पोर्ट स्के लिए उसके लिए भी अगर आप फिजिकली फिट हो तो आप ज्यादे देर दक बैन्मिंटन कोट में खेल पाओंगे वो भी एक अच्छी इंटें के अंदर वो है एंडुरेंस तो एंडुरेंस पाने किसी बी एक्टिविटी को लंबे समय तक करने के लिए वो भी बीना किसी फटी के हम उसे एंडुरेंस कहते हैं जब हम बैन मेंटन कोट में ट्रेनिंग कर रहे हैं या प्रेक्टिस कर रहे हैं या गेम खेल रहे हैं तो उसे लंबे समय तक करने के लिए endurance training help करती है साथे साथ endurance training में आप कर सकते हो long running like 30 minutes, 40 minutes, 50 minutes और जो आपकी speed रहेगी ज़्यादा speed भी नहीं करना है और ज़्यादा slow भी नहीं आपको medium pace running करना है और अगर आपने अभी अभी start किया है तो like 10 minutes से start किजिए फिर दीरे दीरे उसको बढ़ाईए सो गई जो मेरा second point है वो है strength training तो strength training बहुत ही important है badminton में क्योंकि हमें बहुत सारे इधर उधर movement करने पड़ते है lunges करना पड़ता है बार-बार jumps करना पड़ता है तो उसके कारण हमें lower body में काफी strength चाहिए रहती है तो हमें upper body में भी काफी strength होनी चाहिए तो अगर आप एक sub junior player हो तो आप own body weight training कर सकते हो जैसे wall chair, plank, duck walk, frog jump, squat यह सिब कर सकते हो और अगर आप एक junior या senior player हो तो आप gym training साथे साथ own body weight training तो करना ही है जिम training भी कर सकते हो नेकिन आपको यहाँ एक चीज ध्यान अगना है कि जिम training में आपको body building वाले training नहीं करनी है तो गयाई जो मेरा third point है वो है agility training तो जैसे कि आपको पता है कि bandminton में हमें काफी quick movement करना पड़ता है और बार बार जल जल दे direction भी चेंज करना पड़ता है वो भी काफी speed में तो agility training help करती है यह सब अचीव करने के लिए तो guys मैं अलग से एक video बना दूँगा agility training के उपर तो guys जो मेरा four training ने है वो एक coordination training coordination training में क्या होता है जिसमें 2 या 2 से ज्यादा body part involved उरते हैं एक certain task को perform करने के लिए वो भी एक smooth manner में हम उसे coordination training कहते हैं जैसे eye hand coordination या eye hand foot coordination तो चलिए मैं आपको एक दो demo दिखा देता हो इस training का कि अच्छा करता है मसल या ग्रूप और मसल के रेंज और मूशन को बढ़ाने के लिए साथ इसाथ injury होने के chances से उसको भी काफी कम कर देता है तो जबी भी हम कोई भी physical fitness करें या on core training करने के बाद हमें stressing करना बहुत ही जरूरी है तो गाइज यह थे मेरे पॉइंट के ओपर वीडियो बनाने के लिए तो गाइज यहां एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि में जितनी training बता है यह आपको डेली नहीं करनी है जैसे वीक में आप एक दिन करोगे endurance training एक दिन करोगे speed training एक दिन agility एक दिन strength training एक दिन power training तो ऐसे से करके आपको डिसाइट आपको पूरा schedule बनाना है साथ इसाथ जो हमारा flexibility mobility यह आपको डेली करना और जो जितने बजगा है वो training को आप इसके साथ मिक्स करके कर सकते हो जो जो मेरा second है वो है on coach training तो इसमें आप badminton court में क्या के training कर सकते हो मैं आपको वो बताऊंगा तो इसमें आता है जो हमारा पहला point है हो है multi shuttle training तो इसमें क्या होता है आपके coach एक person court के एक side खड़ा होते हैं और वो 20-30 shuttle अपने हाथ में hold करेंगे और दुसरे side एक player खड़ा होगा अब क्या करेंगे coach एक एक shuttle उसके तरफ देंगे और उस player को मारना है यहां player को को सीज यह करना है कि सारे shuttle को मारे कोई भी मिस्स ना करें और जितने जल्दी हो से के shuttle को हिट करें और सारे court के अंदर हिट करें कोई भी बाहर आउट नहीं मारे कि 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 शक्रीण ट्रेइनिंग वह फुट फुक ट्रेनिग इसमें आता है शैडो आता है शेटल रन आता है इस टॉपिक के आपर और लडी में एक वीडियो बना चुका हो तो आप आप आई बटन में जाके देख सकते हैं जो हमारी 3rd training है वो है fix stroke इसमें क्या होता है एक rally fix किया जाता है उस rally को बार-बर continue लंबे समय तक किया जाता है तो जो हमारी 4 training है अगर आप एक singles player हो तो आप खेल दकते हो 1 vs 2 या 1 vs 3 अगर आप एक doubles pair हो तो आप 2 vs 3 या 2 vs 4 ऐसे खेल सकते हो ठीक है उसके बाद जो हमारा final onco training है वो है games या matches इसमें आपको full court match केलना पड़ता है तो गाइज मेरा third point है nutrition तो एक आम इंसान और एक athlete की nutrition में काफी difference होता है जहां आपके activity level बढ़ जाती है क्या change हो जाती है तो आपका nutrition भी change हो जाता है तो अगर आपको badminton को professionally खेलना है या उसमें exhale करना है तो आपको एक balanced nutrition लेना बहुत ही जरूरी है जिसमें आते हैं आपके protein, carboid, fats, fibers, micronutrients, minerals, vitamins, साथ-साथ आपके fluid, fluid माने water तो यह सब चीज को आपको ध्यान रखना है, साथ-साथ आपकी meal की frequency and timing को भी ध्यान रखना है यह नहीं कि आप 2-3 घंडर training करके आए और सिर्फ दाल-चावल और रोटी सबजी खा रहे हो या 2-3 लिटर दूद पी दे रहे हो, आपको यह सब चीज नहीं करना है मैं यह नहीं बोल रहा हो कि दाल-चावल और रोटी सबजी खराब होती है मैं बोल रहा हो कि वो तो खाना है साथ-साथ आपको एक balance nutrition भी बहुत ही जरूरी है मैं एक example के थुरू आपको बताता हूँ, जब हम अपनी कार को servicing के लिए ले ले जाते है तो servicing के time engine में engine oil डालते है, brake में brake fluid डालते है, fuel tank में petrol या diesel तो डालते है न हर जगा थोड़ी हम सरसों का तेल डालते है वैसे ही हमारी body को भी जब हमारी activity level बढ़ जाते है तो हमारी body को recovery चाहिए रहता है strength बढ़ाने के लिए, performance बढ़ाने के लिए हमें एक balance nutrition बहुत ही ज़रूरी रहता है तो guys मैं कोसिस करूंगा nutrition के ऊपर एक video बनाने के लिए आप ये भी कर सकते हो आप एक professional dietitian के पास जा सकते हो वो आपकी training के हिसाब से आपका diet बनाके देगा जो आपको काफी helpful रहेगा आपके training में तो guys जो मेरा fourth point है वो है recovery के उपर अब आपने अच्छी training कर ली ठेक है अब अच्छा खाना खा लिए अब आपकी body को चाहिए recovery ठेक है साथ साथ आपकी body growth में भी काफी help करेगा अगर आप like seven to eight hours sleep करते हूँ ठेक है आप दो training के बीच में जैसे दो session like morning fitness कर ले या उसके बाद on-cut कर रहे हैं तो उसके बीच में भी आप power nap या long nap ले सकते हो वो भी help करेगा आपको एक छोड़ी सी recovery देने के लिए आप कर सकते हो stretching कर सकते हो form rolling कर सकते हो वो भी काफी healthful है आपके recovery में साथी साथ आप cold water bath nutrition जैसे कि मैं आपको पहले ही बता जूँका वो भी काफी healthful है आपके recovery में में जो फिफ्थ पॉइंट है वो mental preparation के उपड़ है तो जब भी आप कोई training करने जा रहे हो या match खिलने जा रहे तो आपको mentally prepare करना है साथे साथे strategies भी बनानी है तो मैं आपको एक example बताता हो कि Thailand की mixed doubles team है जो recently तीन tournament continue जी ती जिसमें से जो third tournament था वो BWA world tool final था जो one of the biggest tournament में तो उन्होंने अपने इंटर्विव में क्या कहा कि जब हम training करते थे तो अपने आपको mentally prepare करते थे कि हम अपने opponent के साथ खेल रहे है ऐसा उलूंग विजुलाइस करके खेलते थे साथ जो उनका environment है उसे भी विजुलाइस mental प्रिपेर करके खेलते थे कि यह ऐसा environment है ऐसे हमारे opponent है तो हम ऐसे खेलेंगे करके तो यह उनको काफी benefit रहा और वो तीन tournament continue जीते इसके अलावा भी आप meditation कर सकते हो meditation भी बहुत सारे difference देखने को मिल जाते है जैसे breathing meditation focus meditation chanting meditation और बहुत सारे प्रकार को तो जो आपको अच्छे लगता वो करिए साथ योगा योगा भी बहुत इफेक्टिव है आपको यह भी करना चाहिए जो मेरा six point है वो है get a good academy तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं तो अगर आप एक अच्छे अच्छे लोग के साथ खिलने का मौका मिलेगा तो आप जितने अच्छे लोग के साथ कहलोगे उतने जल्दी आपका गेम बढ़ेगा ठीक है और साथ ही साथ वहां आपको बहुत सारे different styles के players भी मिलेंगे तो आप उनके shots से उनके moves से बहुत कुछ सीख सकते हो और अब बहुत कुछ दुसरों को देख के सिखते हैं तो गया जो मेरा seven point है वह long term process तो इसमें जो पहला point आ रहा है वह daily routine तो क्या आप अपने daily routine को maintain कर सकते हो वह आपकी training हो गई वह आपकी diet हो गया वह आपका recovery हो गया यह सब को maintain कर सकते हो और आपको courses करना है कि इसमें से आपको कोई भी miss ना करना है ठीक है जो second point आता है वह हमारा consistency तो क्या आप अपनी daily routine को बनाए हुए वह भी लंबे समय तक कर सकते हो अगर आप इसे एक दो साल कर रहे हो तो आने वाले सालों में आपका कुछ नहीं होने वाला है क्योंकि पाद दस साल लग जाते एक अच्छे लेवल में पहुँचने के लिए ठीक है तो अगर आप badminton को professionally खिलना चाहरे हो या उसमें excel करना चाहरे हो तो आपको अपनी daily routine को maintain करते हुए लंबे समय तक करना करना होगा तो क्या आप ready हो अपनी daily routine को लंबे समय तक करने के लिए अगर yes तो आप एक अच्छे player बन सकते ह अगर नहीं तो यह आपकी बस की बात नहीं है क्योंकि सालों की मैनत लगती है national international level में पहुचने के लिए वह management के उपर तो आपको अपनी studies आपके exam आपके training आपकी tournament को manage करके चलना पड़ेगा क्योंकि अगर आप दिन में 2-3 session करते हो तो थोड़ा सा difficulty हो जाता आपके लिए इंजूरी के उपर तो इंजूरी काफी common है sports में तो उस समय आपको ज्यादा इधर उदर की बात नहीं सोचना है क्योंकि क्या होता है कभी कबार काफी frustration हो जाता है injury क्योंकि हम उस समय अपनी training भी नहीं कर पाते हैं तो उस समय आपको अपने focus करना अपने rest में recovery में और साथ है तो आपको ध्यान रखने कि अगर मुझे injury हुई है तो उसे पहले सबसे पहले मुझे ठीक कराना पड़ेगा ठीक है उसके बाद ही मैं फिर on court या physical fitness में उतरू ठीक है ने तो फिर वो injury थोटा सा और दीरे दीरे बड़ा रूख लेना चालू करते हैं तो आपको यह चीज अच्छे लेवल में ले जाते हैं तो उनको रस्पेक्ट आपको देना ही पड़ेगा और एक और चीज बताना चाहूंगा कि तो क्या आप रेडी हो अपने ट्रेनिंग में अपने रिकवरी में अपने निउट्रिशन में पैसा टाइम और एफट लागाने के लिए अगर य मौनस श्पाइमिया माई अच्छे लेगा हैं अबोन अ